गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तुडे आई विल एक्स्प्लें यू एडिसन सम्स एडिसन मींज जोडने वाले सम्स जो एडिसन सम्स होते हैं वो हम जोडने वाले सम्स भी कहते हैं हमें two numbers दिये होते हैं उन्हें हमें जोडना होता है जैसे 32 प्लस 63 ये हमें बोलना भी आना चाहिए सम 32 प्लस 63 means 32 में हमें 63 को प्लस करना है तो कैसे प्लस करेंगे जब भी हम कोई सम्स प्लस करते हैं या एड करते हैं तो right hand वाला सम पहले करते हैं left hand वाला सम बाद में करते हैं तो ये सब हम आज finger की help से करेंगे तो कैसे करेंगे देखिए 2 में पहले हमें 3 add करना है तो पहले हम finger पे 2 count कर लेंगे 1, 2 इसके बाद हम 3 count कर लेंगे 1, 2, 3 अब इन सभी को count कर लेंगे 1, 2, 3, 4, 5 कितना हुआ हमारा बच्चो 5 तो हम इसके नीचे 5 write कर देंगे ये भी ध्यान रखना है हम पीछे वाला कर रहे हैं तो हमें यहीं पे answer write करना है आगे write नहीं करना है अब हमें 6 में 3 को add करना है पहले 3 sorry 3 में 6 को add करना है तो पहले हम 3 count करेंगे 1, 2, 3 अब हम 6 count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब हम इन सभी को count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ये 9 हो गया अब हम यहाँ पे 9 write कर देंगे next sum है 14 plus 45 14 में हमको 45 plus करना है तो मैंने अभी आपको बताया पहले right hand वाला करते हैं उसके बाद left hand वाला करते हैं तो right hand वाला करेंगे 4 में 5 को add करना है पहले 4 count करेंगे 1, 2, 3, 4 अब 5 count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 अब इनको सभी को count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ये 9 हो गया तो हम 9 write कर देंगे अब 1 and 4 को add करेंगे पहले 1 count कर लेंगे 1, अब 4 count कर लेंगे 1, 2, 3, 4 अब इन सभी को count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 5 हो गया तो हम यहाँ पे 5 write कर देंगे next sum है 23 plus 35 23 में 35 को add करना है समसे पहले हम 3 and 5 को add करेंगे 3 count करेंगे 1, 2, 3 इसके बाद 5 count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 अब इन सभी को count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 हो गया तो हम यहाँ पे 8 write कर देंगे next है 2 में हमें 3 को add करना है तो पहले 2 count करेंगे 1, 2 अब हम 3 count करेंगे 1, 2, 3 अब हमारा total कितना हो गया 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पे 5 write कर देंगे next है 64 plus 32 64 में हमें 32 को plus करना है तो सबसे पहले हम पीछे वाला करेंगे 4 में 2 plus करेंगे तो पहले 4 count करेंगे 1, 2, 3, 4 अब 2 count करेंगे 1, 2 total क्या हुआ हमारा 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 हुआ तो हम यहाँ पे 6 write कर देंगे next 6 में हमें 3 को add करना है तो 6 count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब 3 count करेंगे 1, 2, 3 अब इन सभी को count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब यह हमारा क्या हो गया? 9 9 10 11 12 13